सो फ्रेंड्स आप क्या सोचते हैं इसमें क्या हो सकता है हाँ तो इसमें है रेड्मी नोट सेवेन प्रो आप देख सकते हैं यह रेड्मी नोट सेवेन प्रो का बॉक्स है आप लिखा है यह इंडिया का नंबर वन स्मार्टफोन ब्रांड है चले देख लेते हैं इसके फीचर्स सो इसमें है 48 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल AI डूल रियल कैमेरा आप देख सकते हैं क्वालकम स्नाप ड्रागन 675 16 cm फुल एस्टी प्लस नॉच डिस्प्ली और इसमें 4000 मेच की बैटरी है हाई केपैसिटी बैटरी तो चलिए बॉक्स को उपन कर लेते हैं एक्चुली मैंने इसे इसका यह जो स्टिकर है वो मैंने पहले से फाहर चुका था सो यह यहां पर मिल जाता है जिसके अंदर हमारे मुबाई का कवर है चलिए निकाल के देख लेते हैं तो यहां पर एक यूजर मैनुल है जो इंग्लिश में और चाइनिज में दी गई है और यहां पर कुछ पेपर हो गया है यह रेड्मी का बैक कवर है जो हमारे मुबाई के पीछे डालेंगे हम आपको अगर थोड़ा साच्चा क्वालिटी का चाहिए तो फिर आप बाहर से भी खरीच सकते हैं वैसे यह भी बहुत अच्छा है इसको रखते हैं साइड में तो यहां पर है हमारा में इस निकालने के लिए बहुत एकसाइटिड था वाव क्या कलर है हां मैं आपको इसका कलर बताना बोल गया इसका कलर यहां पे लिगा था हां यह इसका कलर है नब्यूलारेंट और आप देख सकते हैं कैसा हमारा मुबाइल देख रहा है अच्छुली यह गोरिला ग्लास है यह दोनों जो ग्लास है न यह गोरिला ग्लास है स्टिकर को हम आटा देते हैं कि देखने से तो इस मोबाइल का लुक बहुत ज्यादा अच्छा है यहां पर आपको दो क्यामरा मिल जाते हैं और एक अलेडी लाइट मेल जाता आप देख सकते हैं यहां पर लिखा है 48 Megapixel AI Dual Camera AI Dual Camera का मतलब है Artificial Dual Camera और यह जो सर्कल आप मिदल में देख सकते हैं यह fingerprint lock के लिए हैं तो इसे भी निकाल देते हैं यहां प्रेक्स, आपर यह तोमें ज्देश् सकते हैं प्रीक्स, आप म formas ब हमाँ इसी सर्क्वाल तो इसके नीचे भी कुछ कंटेंस हैं हम देख लेते हैं सो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें टाइप सी चार्जर मिल जाता है और यह है उसका एड़ाप्टर और टाइब सी चार्जर का मतलब होता है फार्स चार्जर अगर आप इस चार्जर को किसी और मोबाइल में लगाएंगे तो यह शायद नहीं हो पाएगा खाली कुछ मोबाइल में यह चार्जर वर्क करता है सो फ्रेंज इसके अंदर हमें मुझे लगता है कि शायद एक पिन मिलता है हाँ यहां पर है वो पिन पिन को निकाल लेते हैं और अब हम अपने मोबाइल को बूट करेंगे स्टार्टिंग में ही हमें रेड्मी वाई शायमी देखने को मिलता है देखिए यह बहुत लाइट वेट है देखिए हमारा स्क्रीन आ चुका है और यह MIUI का ऑपरेटिंग सिस्टम है तो हमें इंग्लिस चूज करना है इसके बाद नेक्स्ट हम इंडिया में रहते हैं तो फिर हम इंडिया चूज करेंगे यहां पर देखिए इंडिया रहा है तो मैंने इंडिया सिलेक्ट कर लिया रहें देखिए यह सारे के सारे नेट्वर्क्स आगे हैं हम इसे स्किप कर देंगे और इसे हम कुछ ने ना और यह जो सिम कार दिखा रहा है आप सिम कार को कैसे ओपन कर सकते हैं मैं आपको फॉर्म में दिखाता हूँ जस्ट आपको यह पिन लेना है इधर थोड़ा सा प्रेस करना है पर आप यह देख सकते हैं सिम के लिए आ गया है मैं इसे वापस डाल देता हूँ और यह वापस फिक्स हो चुका है आगे करने से यह सब आ जाता है अभी हम मोर पे क्लिक करेंगे इसे एक्सेप्ट करेंगे पासवर्ड हमें तो नहीं सेट करना है अभी पर आप कर सकते हैं फिंगर प्रेंट के लिए दिया है ना अगर आप फिंगर प्रेंट सेट करना चाहते हैं अगर हम इस पर क्लिक करेंगे, तो फिर फिर्स्ट आपको अपना फिंगर्प्रिंट देना है, फिर वो सिट हो जाएगा, स्क्रीन लप में आप कुछ भी दे सकते हैं, लाइक पास्वोर्ड पिन, हम इसे नेक्स्ट करेंगे, हमें थीम ये चूज कर, कोई भी हम चूज कर सकते हैं, मैं डिफॉल्ट चूज करना चाहूंगा, सेट अप कंप्रीट हो चुका है हमारा, ये थोड़ा सर टाइम लेगेगा होने को, अभी आप देख सकते हैं, हम होम स्क्रीन में आ गए हैं, अभी मैं आपको चारो तरफ से गुमा कर दिखा देता हूँ, ये साउंड कंट्रोल के करने के लिए हैं, और ये पावर बटन है, और ये सिम कार्ट जो अभी मैंने सिस्टम आपको दिखाया, वो निकालने के लिए ये हैं, यहाँ पे जो स्पीकर्स दिया गया हैं, और टाइप सी पोर्ट दिया गया हैं, और यहाँ पे 3.5 mm जाग दिया गया है, जो अगर आप गाना जब सुनोगे, तब ही हेड़फोन करने के लिए, वो यूज होता है, तो अभी हम इसे सेटिंग्स में जाएंगे हम पर दे, हम सेटिंग्स में आ गये हैं, अब अब अबाउट फोन पे क्लिक कर दिया, तो यहाँ पे हमें सारा कॉन्फिग्रेशन देखने को मिलता है, मॉडल है हमारा रेड्मी नोट 7 प्रो, और एंड्रोइड वर्जिन इसका वर्जिन है 9, और रैम है 4 GB, इंटलन स्टोरेज जो इसकी है, वो है 64 GB, जिसमें से हमें 51 GB मिलता है, फ्रेंड्स मैं मोबाइल की लुक अन फील से तो कॉइट साटिस्फाइड हूँ, और आप कमेंट में शेयर कर सकते हैं कि यह अच्छा है कि नहीं,